हे do all, कैसे हो तुम सभी लोग? I hope so तुम लोग बहुत ही ज्यादा बढ़िया होगे। आज के यार इस वीडियो में हम एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक जो कि बच्चों को लगता है कि है लेकिन जो नहीं है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, और वो है स्ट्रिंग। और आज हम इसको इन लिटरली 10 से 15 मिनट जो ना निपटा देंगे। तो ये वीडियो जो ना तुम्हारी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकती है। अगर तुमको स्ट्रिंग बिल्कुल भी नहीं आता है तो भी तुम इस वीडियो के थ्रू स्ट्रिंग पूरा अच्छे तरीके से हर एक फंक्शन को, एक प्रोग्राम भी, एक पीवाईक्यू भी इसके थ्रू सीख सकते हो। ठीक है, तो अभी अपन लेकर के स्टार्ट करते हैं बेसिकली। तो सबसे पहले we all just start. तो यार देखो यहाँ पर से सबसे पहले तो मैं तुम्हारे को एक चीज बताऊं, यहाँ पर जो ना अभी तक तुमने लेकर के ऐसा कुछ पढ़ा है, ऐसा like int a is equal to five, ठीक है। अब लेकिन मैंने बोला यार देखो अभी जो ना बहुत समय हो गया that we are just calculating something on numbers, हम थोड़ा सा कैरेक्टर्स पे आते हैं। जैसे कि let's talk about a, कि कोई चीज एक ऐसी हो जो ए को जो ना लेकर के स्टोर करा सके या स्मॉल ए को स्टोर करा सके, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स को लेकर के जो ना लेकर के स्टोर करा सके, ठीक है। तो यहाँ पर से बात हो रही है अब कैरेक्टर्स की सबसे पहले तो, तो भैया कैरेक्टर्स क्या होते हैं? हर एक इंडिविजुअल अपने आप में एक डिफरेंट कैरेक्टर है। जैसे कि तुम देखोगे यहाँ पर से ए सी सिक्स प्लस साइन और फाइव सब अपने आप में एक डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर है। एनी अल्फाबेट, डिजिट और symbol is known as a character, ठीक है। तो यहां पर से कैरेक्टर कांस्टेंट को अपन कैरेक्टर लिटरल भी बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे कि तुम यहां से देख रहे हो single character enclosed within a single inverted comma is known as the character constant, ठीक है। कैरेक्टर कांस्टेंट, अब जैसे देखो यार इसका सिंपल सा मतलब ये है कि अगर तुम int a is equal to five लेते हो तो यार फाइव जो है ना फाइव ही होता, किसी और के लिए फाइव सिक्स नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं होता। सेम वे अगर तुम यहां से एक कैर सी एच में ऐसे लेकर के जो ना एक ए ले लेते हो, ठीक है, इस तरीके से, char is the data type, जो कि मैं बता दूं डेटा टाइप होता है, ठीक है। और उसके बाद में ये तो हम लोगों ने वेरिएबल नेम रखा है, वेरिएबल नेम है ये, ठीक है। और उसके बाद में लेकर के अगर इधर से हम बात करें तो ये हमने कांस्टेंट जो है ना डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। यहां से हमने कांस्टेंट डिक्लेयर कर दिया, जैसे कि हम यहां पर भी कर रहे थे तो यहां पर भी हम कांस्टेंट डिक्लेरेशन ही कर रहे थे, ठीक है। तो यही सेम चीज हमने जब कैरेक्टर के लिए की तो कुछ ऐसी दिखी भैया C H is equal to A enclosed within single inverted comma, ठीक है। तो ये कांस्टेंट हो गया जो कि सबके लिए सेम होता है, कांस्टेंट तो तुम जानते ही हो क्या होता है, ठीक है। उसके बाद में लेकर के अब स्ट्रिंग क्या है, जैसे कि मैंने तुमको क्या बताया कि हमारे को कैर सी एच ले रहे थे हम ए। अब मान लो यार हमको जो ना लेकर के एक सिंगल कैरेक्टर नहीं लेना है, हमको एक प्रॉपर फ्लो में, जैसे मेरा नाम है P R A N A Y, अब इसमें तुम देखो छह कैरेक्टर हैं, zero one two three four five, ये छह कैरेक्टर्स इसके अंदर हैं, ठीक है। भैया जीरो से काउंट स्टार्ट क्यों किया, एक हैबिट है, अच्छी हैबिट बिल्ड हो जाएगी इसलिए करा रहा हूं, बस जीरो से स्टार्ट करो। तो है तो एट लास्ट छह कैरेक्टर्स है ना, zero one two three four five, ठीक है। तो यहां पर से सेम चीज होती है, सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर विद और without space is known as a string, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल क्लैरिफाई ओपी बोलते हैं, सी के ओपी, तो लाइक बेसिकली इस तरीके से जो ना यहां पर से क्या है, एक बहुत मल्टीपल कैरेक्टर्स को इंक्लोज करके ना सिंगल यूनिट एक स्ट्रिंग बन जाती है, ठीक है। तो sequence of characters with और without spaces enclosed within double inverted commas is known as string constant. और स्ट्रिंग कांस्टेंट को कैसे ले सकते हैं अपन, जैसे कि इस तरीके से string a is basically equal to Pranay, ठीक है। अब जैसे ही मैंने ये लिया ठीक है। तो यहां पर से मेरा कुछ इस तरीके से ये पूरी चीज बन गई। अब देखो स्ट्रिंग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि मैं तुमको बताऊं, वो होती है इंडेक्सिंग, ठीक है, जो अभी अपन बाद में देख रहे हैं, लेकिन एक बार थोड़ा सा बेसिक देखो कि इंडेक्सिंग बेसिकली होती क्या है। इंडेक्सिंग क्या कह रही है कि ऐसे ही जो ना इसमें इंडेक्स कर दो 0 1 2 3 4 5। अब बता बात क्या होगी कि एक स्ट्रिंग में अगर हम लोग सेकंड पोजीशन पे बात करेंगे तो सेकंड पे देख सकते हो तुम कौन है भाई साहब, यहां पर से लेकर के अपने सेकंड इंडेक्स पे बोल सकते हैं अपन, सेकंड इंडेक्स, ठीक है। तो ये जो ना कौन है भैया, तुम देख सकते हो ए है, ठीक है। तो ऐसे अपन कैरेक्टर्स बता सकते हैं कि कौन से इंडेक्स पे क्या है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये चीज भी क्लियर हो गई। आगे बढ़ेंगे तो नाउ यहां से बात आ रही होती है स्ट्रिंग वेरिएबल कैसे लेते हैं। So like string is a data type and name is a string variable, जिसमें हम लोग कुछ इस तरीके से ले सकते हैं। देखो स्ट्रिंग नेम जो अभी मैंने जस्ट लेके तुमको बताया था, स्ट्रिंग नेम, ठीक है, और यहां से मैंने मान लो ले लिया सी के ओ पी, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से पूरा काम चल रहा होता है, ठीक है। So the string creates a single dimensional array of characters and each character of the string stores in different memory indexes, ठीक है। जो कि मैं अगेन अगर इसमें भी इंडेक्सिंग करके दिखाऊं तो वो कैसे हो रही होगी, 0 1 2 3, ठीक है। तो यहां पर से ये इंडेक्सिंग हो गई इसकी। चलो बहुत बढ़िया गाइस, आगे बढ़ेंगे तो अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं सो यहां पर से अब कुछ एस्काई कोड्स जो कि तुम्हारे लिए क्या है, मैंडेटरी है। मैं बता दूं ये क्या है भैया, ये मैंडेटरी, इनमें ऐसा नहीं है कि हाँ चलो नहीं कर रहे हैं याद, इनको याद करना ही करना पड़ेगा। जो कि अगर तुम देखो तो कुछ ऐसे होते हैं बेसिकली ए टू जेड, अगर कैपिटल ए टू जेड की अपन लोग बात करें, ठीक है, कैपिटल ए से लेकर के जेड, तो ये स्टार्ट होता है 65 से, फिर बी के लिए 66, सी के लिए 67, ऐसे करते करते जेड के लिए 90 तक जा रहा होता है। अच्छा एक चीज याद रखना, ए अगर 65 है कैपिटल तो स्मॉल ए क्या है लेकर के इसमें प्लस 32 कर दो तो 97, ठीक है। तो सेम वे अगर बी तुम्हारा लेकर के 66 है तो स्मॉल बी क्या हो जाएगा, प्लस 32 कर दो तो बेसिकली हो जाएगा 98। तो यहां पर से प्लस 32 का जो ना लेकर के हमेशा गैप हो रहा होता है, ठीक है, समझ गए। So basically this is like working like this. तो ए टू जेड कुछ इस तरीके से चल गया, 97 टू 122। अच्छा 0 टू 9 की बात करेंगे, 48 से स्टार्ट होकर 57 तक जाता है। और स्पेस कैरेक्टर जो ऐसे तुम लिखते हो uh, प्रणय सी के ओ पी। तो अब अगर इसकी इंडेक्सिंग मैं करूंगा तो अब समझना 0 1 2 3 4 5 6, ये जो स्पेस जो अभी विजिबल नहीं है लेकिन इसका भी एक जो ना इंडेक्स होता है 7 8 9 और 10, ठीक है। सो इस तरीके से चल रहा होता है। तो ये जो स्पेस यहां पर आया है, ठीक है, व्हाइट स्पेस कहते हैं जिसको अपन, ठीक है, इसकी कितनी होती है भैया 32, ठीक है, समझ गए। चलो बहुत बढ़िया गाइस। अभी अगर अपन अब थोड़ा सा आगे बढ़ के जो ना फंक्शंस पर ज्यादा बात करें उससे ही पहले पहले लेकिन मैं तुमको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूँ about Code is Easy Pro subscription, जिसको हम लोगों ने स्पेशली तुम्हारे लिए लॉन्च किया है, जहां पर तुम लिटरली पूरी ICSE 9th और 10th की पढ़ाई को कर सकते हो। तुम्हारे पास में जो भी डाउट्स आएंगे तो माइक खोल के डाउट पूछ सकते हो, because the classes are one on one interactive. यहाँ पर ICSE 9th और 10th की पूरी कंप्लीट Programming कराई जा रही है वन ऑन वन इंटरेक्टिव तरीके से। उसके साथ साथ यहाँ पर तुमको ईयर लॉन्ग मेंटोरशिप मिलेगी, डीपीपीज मिलेंगी, नोट्स मिलेंगी, 400 से ज्यादा प्रोग्राम्स कराए जाएंगे।
उसके साथ साथ तुमको सिलेबस कंप्लीशन पूरा नाइन्थ का और टेंथ का 25 घंटे से कम में देखने को मिल जाएगा। तीन से चार क्लासेस ही हुई हैं, so this is the right time to enroll. तुम अभी के अभी एनरोल कर सकते हो। The pricing for two years का सिलेबस, दो साल के सिलेबस की है जस्ट अठारह सौ रुपए, तो तुम अभी के अभी जाकर के एनरोल कर सकते हो। लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर तुम ऐप पर जाना और एनरोल कर लेना। उसके साथ साथ if you want तो you can connect with our counsellor, वो तुमको जो ना गाइड कर देंगे, इसके रिलेटेड जो भी क्वेरीज है वो आंसर भी कर देंगे। चलो अभी अपन वापस से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। So if you will just proceed, तो यहां से आ जाते हैं स्ट्रिंग इनपुट पे। स्ट्रिंग का इनपुट कैसे लेते हैं, जैसे अपन लेते थे ना ऐसे int a is equal to S C dot next I N T, ऐसे ही लेते थे। अब मैंने बोला ये स्ट्रिंग का कैसे लेते हैं, बहुत सिंपल है, देखो अच्छे तरीके से देख लो। एक रीड लाइन होता है, एक नेक्स्ट लाइन होता है, एक नेक्स्ट होता है, ठीक है। लेकिन अपन को कौन सा यूज करना है, मोस्टली लाइक सबसे ज्यादा 99.9% टाइम अपन को ये यूज करना है, ठीक है। तो अपन सीधी इसी की बात करेंगे कि इसको यूज कैसे करना है। देखो सबसे पहले तो जो रीड लाइन होता है ना, the read line method of console class in Java is used to read a single line of text from the console, ठीक है। तो ये इतना ज्यादा जो ना लेकर के फायदेमंद नहीं है, इसको जो है ना थोड़ा सा भूल जाओ, ये इतनी ज्यादा सही नहीं है। और ये बफर रीडर से करा है, अपन को स्कैनर से मतलब है, तो इसका इतना ज्यादा अगर तुम यूज कर रहे होगे तो ऐसे कुछ करोगे, string name is equal to, मान लो एस सी नाम का स्कैनर है हमारा, तो एस सी, एक सेकेंड, यस, सो एस सी और यहां से अपना रीड लाइन, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपना रीड लाइन, ठीक है, ऐसे हो जा रहा होता है। अच्छा सेम अगर तुमको लेकर के मान लो string name S C dot next का इस्तेमाल करते हो, ठीक है, तो इसमें एक सिंगल वो आ जाता है। चलो मैं बता रहा हूं उनके बारे में अच्छे से। और यहां से एक स्ट्रिंग नेम जो अपन को सबसे ज्यादा इस्तेमाल करना है वो ये नेक्स्ट लाइन ऐसा, ठीक है। चलो सो बेसिकली देखो अगर इसके साथ में मैं आगे बढ़ूं तो तुम्हारे को कुछ कुछ दिखाऊं। The function is to use like is used to take a input of a text और string from input using scanner class, जो कि नेक्स्ट लाइन से होता है। तुम कितना ही बड़ा एक पूरा जो ना सेंटेंस ले सकते हो, बस अंतर ये है नेक्स्ट में कि इसमें तुम एक सिर्फ लाइक वर्ड ले सकते हो विदाउट एनी स्पेस। तो तुम कुछ ऐसा नहीं कर सकते कि तुमने प्रणय ले लिया और फिर उसके बाद में लेकर के स्पेस देके तुमने मिश्रा कर दिया, ठीक है, ये चीज पॉसिबल नहीं है, वो सिर्फ यहां तक का ही ले सकता है। वेयर जो हमारा लाइक नेक्स्ट लाइन है वो पूरा ले सकता है, तुम कितना ही कुछ करते रहो, ठीक है। चलो समझ गए, बहुत सिंपल है बात। उसके बाद में लेकर के भी है string function methods, now these are the main thing जिनके बारे में अच्छे से पढ़ना है, और पूरा जो है ना मेन वीडियो इन्हीं पर बना हुआ है क्योंकि क्वेश्चंस एट लास्ट बोर्ड में इन्हीं से पूछे जा रहे होते हैं, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले तो यार याद रखना हमारा एक लेंथ फंक्शन होता है जो कि हमारी लेंथ रिटर्न करता है। देखो स्ट्रिंग का और एरे के में एक छोटा सा डिफरेंस है, एरे के में पैरेंथेसिस नहीं होते, स्ट्रिंग के में पैरेंथेसिस होता है। अच्छा भैया ये काम कैसे करता है, मान लो मैंने एक स्ट्रिंग ले ली, name is equal to Pranay, ठीक है, तो ये ले ली मैंने। अब इसके अंदर कितने कैरेक्टर है, you can easily see छह कैरेक्टर है, ठीक है। तो अगर मैं अब ऐसा एक फंक्शन ले लूं int l is equal to name dot length तो इसमें बताओ कितनी वैल्यू आएगी, एल तुम्हारा सिक्स के बराबर हो जाएगा, समझ गए, सिंपल सा फंक्शन है। उसके बाद में कैरेट जो ना इंडेक्स पर कैरेक्टर निकालने के लिए यूज होता है, इंडेक्स पर कैरेक्टर, ठीक है। तो अब मैं बता दूं देखो इसका इस्तेमाल कैसे होगा। मान लो मैंने ये स्ट्रिंग नेम पे ही मैं जो है ना काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो स्ट्रिंग नेम पे अगर मैं काम कर रहा हूँ तो बेसिकली मान लो मैंने बोल दिया कि मेरा, मैं इसकी इंडेक्सिंग कर दूं zero one two three four five, तो मैंने बोला थर्ड, थर्ड इंडेक्स पे कौन है भाई साहब, चलो so let's just check it, third index पर कौन होता है, ठीक है। तो अगर थर्ड इंडेक्स की अपन लोग बात करेंगे, ठीक है, तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा, देखो यहां से अपन निकाल सकते हैं कैर सी एच, ठीक है, is equal to name dot char at three. अब यहां पर जो ना सी एच में क्या वैल्यू आ जाएगी ये बताओ, सी एच में वैल्यू क्या आने वाली है, तो थ्री पर है एन, तो इसके अंदर आ जाएगा एन, ठीक है, समझ गए। तो इस तरीके से दिस वर्क्स। अच्छा, इंडेक्स ऑफ पूछा जाता है, इसमें ये बोलते हैं कि भाई साहब मान लो हमें कोई पर्टिकुलर आपको वो दे रहे हैं तो उसकी आप हमें वैल्यू निकाल के दे दो। अब इंडेक्स ऑफ मान लो हम लोगों को ए का देना है, ठीक है, तो जैसे हम लोग अगर ऐसे लिख दें कि basically int L is equal to name dot, name के अंदर इंडेक्स बता दो किसका, name dot index of A, ठीक है। तो अगर ऐसा मैंने बोल दिया तो भाई साहब ए तो इसके अंदर है, तो भाई साहब इसका इंडेक्स क्या आ जाएगा, तुम देख सकते हो जो पहला ए होगा ना वो उठा के दे देगा, तो इसका एल की वैल्यू हो जाएगी टू। लेकिन वहीं अगर मैं यूज करता लास्ट इंडेक्स ऑफ, ठीक है, int L is equal to name dot like last index of, ठीक है, लास्ट इंडेक्स का यहां पर आई कैपिटल होता है, इंडेक्स ऑफ, और यहां से अगर मैं दे देता अगेन ए, तो ये एकदम जो लास्ट ए इसमें दिख रहा होता उसका उठा के दे देता। तो इस केस में हमारी जो एल की वैल्यू वो कितनी हो जाती, चार हो जाती, समझ गए। तो इस तरीके से हो रहा होता है। अच्छा, रिप्लेस फंक्शन क्या करता है, एक और दो चीजों को रिप्लेस कर देता है। यानी एक कोई भी स्ट्रिंग में मान लो कोई एक ऐसे प्रणय लिखा हुआ है, ठीक है, तो प्रणय लिखा हुआ है और मेरे को इसको ऐसा बनाना है, एस्थेटिक बनना है भाई साहब मेरे को, P R P R X N X Y, Instagram user name हो गया फालतू छपरियों वाला, ठीक है। तो ये कैसे हो जाएगा, देखो बेसिकली यहां पर से अगर हम ए डाल दे और इधर हम लोग एक्स डाल दें तो ये हर ए के साथ में एक्स को रिप्लेस कर देगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया गाइस, अभी आगे बढ़ेंगे, बाकी के फंक्शंस देखते हैं। तो यहाँ से ट्रिम फंक्शन क्या होता है, मान लो मेरा यहाँ पर से जो एक लाइक मैंने एक यहाँ पर स्ट्रिंग बनाई और गलती से मैंने क्या कर दिया ना, कीबोर्ड से स्पेस दबा दिया पहले, तो मैंने कुछ ऐसे स्ट्रिंग बनाई और पीछे भी स्पेस दबा दिया, ठीक है। तो अब यहां से इंडेक्सिंग करेंगे तो वो कैसी होगी इंडेक्सिंग, क्योंकि स्पेस है तो स्पेस भी काउंट होगा, zero one two three four five six, end में भी स्पेस है सेवन। अब मैं चाहता हूं ये व्हाइट स्पेसेस हट जाए भाई, तो मैं क्या कर दूंगा, सीधा सीधा string name is equal to name dot trim का इस्तेमाल कर दूंगा। तो यहां से क्या होगा ना, मेरी नेम जो है ना लेकर के नॉर्मल ऐसी हो जाएगी, समझ गए। तो this is how it works, ठीक है। उसके बाद हम ये सबस्ट्रिंग की बात करें तो substring is a very important function, इसको अच्छे तरीके से देखना। यहाँ पर क्या होता है, दो तरीके से काम चलता है, एन और ऐसे ऐसे। देखो इसका सिंपल सा मतलब ये है, मैंने मान लो ऐसे प्रणय लिया, अभी मैं प्रणय को कुछ इस तरीके से अगर लिख दूं, ठीक है, ये एक स्ट्रिंग ही है, ठीक है, यहाँ पर से ये मैंने ले लिया, ठीक है, और अब इसकी मैं इंडेक्सिंग कर देता हूँ। इंडेक्सिंग कैसे होगी भैया, zero one two three four five, ठीक है, ये हो गई इसकी इंडेक्सिंग। अब अच्छे तरीके से कुछ कुछ मेरी बातों को बढ़िया तरीके से समझना। बेसिकली अगर इसमें हम देखें zero one two three four five मैंने तो कर दिया, अब मैं अगर एन दे रहा हूँ, ठीक है, तो एन जो है ना लेकर के मेरा ये बोल रहा है कि भाई इससे पहले देखो, याद रखना बस सबस्ट्रिंग का एक रूल है, ठीक है, सबस्ट्रिंग का एक बेसिक रूल है, जो भी एक नंबर दिया जा रहा है एन से पहले काटो, ठीक है, एन से पहले काटो। तो तुमने क्या करना है, मान लो एन हमारा दे दिया दो, अब मैं दो से पहले जो ना काट दूंगा, और क्योंकि यहाँ पर कोई एंडिंग वाला तो दे नहीं रखा, तो मैं सीधा सीधा जो ना लेकर के ऐसे एंड तक काट दूंगा। तो मेरा यहाँ से मान लो मैं इसे ले रहा था, ये स्ट्रिंग मेरी नेम थी और मैं से मैं ले रहा था पी में, ठीक है, तो मेरा पी में क्या आ जाएगा भैया, P is basically equal to A N A Y, समझ गए, कुछ इस तरीके से एक बन जाएगी। अच्छा, अब मान लो मेरे को एक्स में लेना है जिसमें मैंने सबस्ट्रिंग में एन और एम दोनों दे रखे हैं। अब मैंने मान लो एन की वैल्यू टू दे रखी है, एम की वैल्यू जो ना लेकर के मैंने मान लो फोर दे रखी है, ठीक है। अब बस एक बात याद रखना, अगेन बात वही है कि पहले से काटना है, ठीक है। तो मैं यहां से क्या करूंगा, देखो अगेन अच्छे तरीके से देखियो, यहां पर से मैं क्या करने वाला हूं, अगर मेरे को मान लो दो से पहले काटना है तो दो से पहले तो मैंने ये काट दिया, और उसके बाद में मेरे को चार से पहले काटना है तो चार से पहले मैंने ये काट दिया, तो इतना पोर्शन आया सिर्फ ए एन, ठीक है। तो मेरा यहाँ पर इसके अंदर क्या आ जाएगा, X is equal to A N, समझ में आ गया, बस इतना सिंपल, ठीक है। चलो अच्छा, अब इसके बाद में आ जाओ भैया टू अपर केस पर। टू अपर केस क्या होता है भैया, टू अपर केस बेसिकली अगर हमारी कोई स्ट्रिंग है, मान लो स्ट्रिंग नेम, और ये हमारी स्ट्रिंग है कुछ ऐसी आ, प्रणय। अब मेरे को इसे पूरा कैपिटल लेटर में करना है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा लेकर के string name name dot to upper case का इस्तेमाल कर दूंगा, ठीक है। इससे क्या होगा लेकर के आ, मेरा यहाँ पर से जो ना पूरा पूरा ये अपर केस हो जाएगा, तो जो मेरा नेम होगा ना that's going to be Pranay, ठीक है। सेम टू लोअर केस सब कुछ छोटा कर देता है। कॉन्कैट क्या करता है, ये ऐड करता है दो स्ट्रिंग्स को। देखो ये बहुत बेसिक सा एडिशन है, मैं तुम्हारे को बताऊं। मान लो हमारी एक स्ट्रिंग है ए, ठीक है, एक स्ट्रिंग हमारी ए है, ठीक है, और ए स्ट्रिंग हमारी कह रही है सी के, और फिर उसके बाद में लेकर के एक बी स्ट्रिंग है हमारी जो कि हमारी कह रही है ओपी, ठीक है। तो ये हो गया अपना, ठीक है। तो बेसिकली अगर तुम यहाँ से देखोगे ए डॉट कॉन्कैट बी करोगे, ठीक है, ए डॉट कॉन्कैट बी, मान लो मैं सी बना रहा हूँ, ठीक है, तो अगर मैं सी बना रहा हूँ तो सी अगर मैं ऐसे लिख दूंगा string C is equal to A dot concat, और यहां से लिख दूंगा मैं बी, ठीक है, ए डॉट कॉन्कैट बी, तो ये क्या हो जाएगा भैया, तो ये बेसिकली हो जाएगा ए प्लस बी, ठीक है। ये कॉन्कैट का मतलब प्लस होता है, तो मतलब क्या हो जाएगा सी के और ओपी मर्ज करके रख दो, तो सी में हमारा क्या आ जाएगा सी के ओपी, ठीक है। सेम अगर मैं लिख देता भाई साहब, एक मान लो स्ट्रिंग डी बना के मैं लिख देता बी डॉट कॉन्कैट ए, तो वो क्या हो जाता भाई साहब, वो हो जाता अपना बी प्लस ए। तो basically that's going to be what, D हमारा जो है ना लेकर के हो जाने वाला था O P C K, समझ गए, सिंपल एकदम। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो कॉन्कैट फंक्शन भी हो गया अपना। उसके बाद में गोइंग फॉरवर्ड इक्वल्स क्या होता है, इक्वल्स ये चेकिंग फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पर से जो ना ये चेकिंग वाले हैं, तो मतलब ये चेक, मान लो हमारा एक ए है, ठीक है, और इसके बाद देखो एक बात याद रखना, Java is a case sensitive language, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर केस पे अफेक्ट पड़ता है। तो देखो मैंने अगर मान लो एक प्रणय ले लिया, ठीक है, और उसके बाद में लेकर के मैंने मान लो यहाँ से एक बी लेकर के आ, इसमें ले लिया मैंने प्रणय, तो ये दोनों ही डिफरेंट आने वाले हैं। वाई सो, क्योंकि देखो इनके भले ये पूरा सब कुछ सेम है लेकिन इनके केसेस डिफरेंट है। तो अगर हम ऐसे चेक करेंगे ए डॉट इक्वल्स बी, तो इसमें बुलियन से चेक करेंगे ना अपन, तो अपन ऐसे लिखेंगे बुलियन बी, बुलियन बी भी नहीं, बुलियन चलो सी में रिजल्ट ले लेते हैं, बुलियन सी, ठीक है। तो सी क्या होने वाला है अपना, सी फॉल्स हो जाएगा, समझ लो। लेकिन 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 मान लो यहाँ पर अगर इक्वल्स की जगह पर इक्वल्स इग्नोर केस यूज करते तो ये केस इग्नोर कर देता, तो सी की वैल्यू क्या आ जाती, ट्रू आ जाती, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से दिस वर्क्स, ठीक है। लेकिन अगेन ऐसा कुछ नहीं होता कि इक्वल्स इग्नोर केस में भी तुम कुछ ऐसा लिख रहे हो कि भाई साहब तुम्हारे पास एक ए स्ट्रिंग है जिसमें लिखा हुआ है सी के और उसके बाद में लेकर के बी जिसमें लिखा हुआ है ओपी, तो ये इक्वल आ जाए। नहीं, यहाँ पर तो फॉल्स ही रिजल्ट आएगा। वाई सो, बिकॉज यार ये तो बात ही डिफरेंट हो गई यार, केसेस वाली बात नहीं। देखो अगर पूरा डिफरेंट लिखा हुआ है, एक चीज भी हल्की सी डिफरेंट लिखी हुई है फिर तो फॉल्स है ही, लेकिन हाँ अगर केसेस में सिर्फ चेंजेस हैं तो सिर्फ in the case of equals ignore case वहां पर से ट्रू हो जाता है, ठीक है। चलो कंपेयर टू की अभी अपन बात करते हैं भाई साहब। कंपेयर टू जो है ना तुम्हारा लेकर के बेसिकली क्या करता है, it's use to compare two string lexicographically, बहुत ही खतरनाक वर्ड है, length wise and character wise. देखो इसमें सिंपल सा मतलब क्या होता है मैं तुम्हारे को बताऊं, सिंपल सिंपल एकदम। आ, इसमें this works in this way. मान लो मैंने यहाँ पर से एक स्ट्रिंग ले ली, आ, लेकर के आ, एक ए ले लिया मैंने जिसमें मैंने ले लिया कैट, और उसके बाद में लेकर के एक मैंने यहाँ पर से ले लिया बी, ठीक है, जिसमें मैंने ले लिया लेट सपोज कैट, ठीक है। तो यहाँ पर से अगर मैं देखूंगा, अब मैं इसे A dot compare to B use कर दूं, ठीक है, तो यहां से पता है क्या होगा, देखो बेसिकली ये चेक करेगा कि कौन सी एक इंडेक्स पे चीजें डिफरेंट हो गई, कौन से इंडेक्स पे कैरेक्टर डिफरेंट है, क्या पहले जीरो जीरो इंडेक्स पे कैरेक्टर डिफरेंट है, नहीं है, क्या वन वन पे है, हाँ बिल्कुल है। अब देख सकते हो ए की वैल्यू क्या आ रही है भाई साहब, ए आ रही है, और स्मॉल बी की वैल्यू क्या आ रही है भाई साहब, स्मॉल ए आ रही है, ठीक है। तो अब तुम इनके एस का वैल्यूज लिख दो, इसका 65 होता है, इसका 97 होता है। अब 65 माइनस 97 कर दो, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा भाई बेसिकली माइनस थर्टी टू, तो ये आया। अच्छा यहाँ पर क्या होता है, कंपेयर टू इग्नोर केस में केस इग्नोर होता है तो वहां पर तुमको डिफरेंट ही ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। तो मान लो अगर मैं लेकर के ऐसा कुछ कर देता, यहाँ पर से जो ना लेकर के अगर मैं ए में मान लो ले लेता तुम्हारा लेकर के आ, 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 कार, ठीक है, आ, कार भी नहीं यार, कार भी ज्यादा वर्ड ले जाएगा, हाँ चलो कार, और बी, बी, बी में जो है ना लेकर के मैं क्या ले लेता, बी में बेसिकली क्या ले लेता मैं कैब, ठीक है। तो बेसिकली अगर ऐसा मैं कुछ रखता तो यहाँ पर तुम देख सकते हो इधर कोई चेंज नहीं आता, इधर नहीं आता, लेकिन इधर पे जो ना लेकर के ये उठा लेता, तो ये आर माइनस बी करता। अब आर का जो भी होता है बी का जो भी होता है उसे रख दो और आंसर निकाल दो। एक्स आएगा मान लो, तो X is going to be the answer. Now we are done with all the particular things in the string portion, और आई होप सो तुमको जो ना सब कुछ समझ में आ गया हो। हमने 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर जो ना स्ट्रिंग को सब कुछ निपटाया। तुम चाहो तो इस वीडियो को टू एक्स पर भी देख सकते थे। तो इसको यार प्लीज अगर ये तुम्हारी हेल्प की हो इसने तो इसको शेयर कर देना। और plus the most important thing is कि अगर तुम चाहते हो ढंग से तुम्हारी प्रिपरेशन पूरी नाइन्थ और टेंथ की हो जाए तो तुम कोड इज ईजी में एनरोल कर सकते हो। अभी तब तक क्लियर रखते हैं हम इस वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं तुम्हारे अपकमिंग वीडियोस में। तब तक के लिए thanks for watching, happy learning, bye bye, love you all, hustle hard, C K O P.